पंजाब नेशनल बैंक में आप घर बैठे मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग को एक्टिवेट करना चाहते हैं, उसको यूज करना चाहते हैं और आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है तो किस तरह से आप एक्टिवेट करेंगे, इसके बारे में इस वीडियो में पूरा ए टू जेड प्रोसेस आपको इस वीडियो में हम दिखाने वाले हैं। तो इसमें सिर्फ आपको आधार कार्ड की आवश्यकता है, सिर्फ आधार कार्ड के द्वारा आप इसमें A to Z process complete कर सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं और आपको हम दिखाते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या काम करना होगा, आपको मोबाइल के प्ले स्टोर में जाना होगा। जाने के बाद वहाँ पर PNB one लिख के सर्च करना होगा। अगर आपका पहले से इंस्टॉल किया हुआ है तो उसको ओपन कर लेना है, अगर आपका इंस्टॉल किया हुआ नहीं है तो इंस्टॉल करने के बाद उसको ओपन कर लेना है। तो मेरा यहाँ पर पहले से इंस्टॉल किया हुआ है तो इसको ओपन कर लेते हैं। जैसे हम ओपन पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन खुल के आ गया है। यहाँ पर देख पा रहे प्रोसीड टू लॉगिन और यहाँ पर ओपन अकाउंट। तो हम यहाँ पर प्रोसीड टू लॉगिन पर क्लिक करेंगे। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं न्यू यूजर का ऑप्शन यहाँ पर शो कर रहा है, तो इस पर हमको क्लिक कर देना होगा। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन खुल के आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पर आप रजिस्टर्ड विद डेबिट कार्ड यहाँ पर शो करा और यहाँ पर देख पा रहे हैं रजिस्टर्ड विदाउट डेबिट कार्ड और यहाँ पर रजिस्टर्ड विद आधार कार्ड। तो यहाँ पर बताया जा रहा है आप किसके द्वारा इसको एक्टिवेट करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर आधार कार्ड के द्वारा एक्टिवेट करेंगे, तो हमको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला इंटरफेस खुल के आ जाएगा और आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पर इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन लिखा हुआ है, तो registration करने से पहले इसको थोड़ा सा रीड कर लेना है कि यहाँ पर क्या क्या यहाँ पर बताया गया है। उसके बाद आपको क्या काम करना होगा, कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो हम यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन खुल के आ गया। अकाउंट नंबर यहाँ पर डालने के लिए कहा जा रहा है, आप अपना अकाउंट नंबर यहाँ पर डाल देंगे। और यहाँ पर दो ऑप्शन यहाँ पर शो करा, पेन नंबर और यहाँ पर देख पा रहे हैं डेट ऑफ बर्थ। तो यहाँ पर आपका आधार कार्ड में जो डेट ऑफ बर्थ है, डेट ऑफ बर्थ से इसको वेरीफाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर कैलेंडर पर क्लिक करके डेट ऑफ बर्थ को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना होगा। अगर आप पैन कार्ड को सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर पिन नंबर डालना होगा। अगर आप मोबाइल बैंकिंग का सिर्फ सर्विस लेना चाहते हैं, मोबाइल बैंकिंग को सिर्फ यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पर ठीक रहने देंगे। अगर आप मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग दोनों का ही सर्विस लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर देख पा रहे व्यू ओनली और यहाँ पर व्यू एंड ट्रांजेक्शन यहाँ पर शो करा, तो इसका भी मतलब आपको समझ लेना जरूरी है। व्यू ओनली अगर आप करते हैं तो आप सिर्फ वहाँ पर स्टेटमेंट देख सकते हैं, वहाँ पर अकाउंट बैलेंस आप चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर व्यू एंड ट्रांजैक्शन का जो ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आप ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, मतलब जो है आप इंटरनेट बैंकिंग के द्वारा आप किसी को पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, तो उसमें आप कुछ भी काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर व्यू एंड ट्रांजैक्शन पर आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन खुल के आ गया। आने के बाद यहाँ पर देख पा रहे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा गया, उस ओटीपी को यहाँ पर फिलअप करना होगा। फिलअप करने के बाद कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो हम ओटीपी को फिलअप कर दिया। करने के बाद हम कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन खुल के आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पर अपना आधार नंबर डालेंगे। डालने के बाद यहाँ पर एक्सेप्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सबमिट पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन खुल के आ गया। आने के बाद यहाँ पर आपका आधार कार्ड के साथ जो आपका मोबाइल नंबर लिंक किया हुआ है उस नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिलअप करना होगा। फिलअप करने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है।
जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद उसके बाद यहाँ पर आप पासवर्ड बनाने का ऑप्शन खुल के आ गया। आने के बाद यहाँ पर आपको क्या काम करना होगा, यहाँ पर साइनिंग पासवर्ड डालना होगा और उसके बाद यहाँ पर वही सेम पासवर्ड यहाँ पर कंफर्म करने के लिए यहाँ पर डाल देना है। डालने के बाद यहाँ पर ट्रांजैक्शन पासवर्ड आपको डालना होगा, वही ट्रांजैक्शन पासवर्ड कंफर्म करने के लिए आपको यहाँ पर डाल देना है। डालने के बाद यहाँ पर एक नया टी पिन बना लेंगे। बनाने के बाद फिर से आप वही टी पिन यहाँ पर कंफर्म करने के लिए आप यहाँ पर डाल देंगे। डालने के बाद आप सबमिट पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर सभी पासवर्ड हम यहाँ पर डाल दिए। डालने के बाद हम सबमिट पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन खुल के आ जाएगा और आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा सक्सेसफुल। तो यहाँ पर आपको जो यूजर आईडी मिला है उस यूजर आईडी को यहाँ से कॉपी कर लेना है। करने के बाद साइनिंग पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पर फिर से हम होम पेज पर आगे आने के बाद यहाँ प्रोसीड टू लॉगिन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर यूजर आईडी को डाल देना है। डालने के बाद साइनिंग पर हमको क्लिक कर देना है। तो हम यहाँ पर यूजर आईडी डाल देते हैं। डालने के बाद हम साइनिंग पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम साइनिंग पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा और यहाँ पर आपका सिम यहाँ पर सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा। जो भी आपका अकाउंट नंबर के साथ आपका सिम यहाँ पर एक्टिवेट किया हुआ मतलब जुड़ा हुआ है, उसको यहाँ से सेलेक्ट करना होगा। अगर आपका एक ही सिंगल सिम है यहाँ पर तो इसको सेलेक्ट कर देना। करने के बाद कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इसको वेरीफाई किया जाएगा। वेरीफाई करने के बाद आपका मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर फिलअप कर देना है। करने के बाद कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा। लेने के बाद यहाँ पर आपका एम पिन एक बनाना होगा। तो यहाँ पर एक एम पिन बना लेंगे। बनाने के बाद वही सेम एम पिन यहाँ पर कंफर्म करने के लिए आपको यहाँ पर डालना होगा। डालने के बाद सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद थोड़ा सा इसमें लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद यहाँ पर सक्सेसफुल का यहाँ पर मैसेज आ जाएगा और यहाँ पर आपका एम पिन सेट हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या काम करना होगा, साइनिंग पर आपको क्लिक करना होगा। तो हम यहाँ पर साइनिंग पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो एम पिन बनाए हैं उस एम पिन को यहाँ पर फिलअप करना होगा। जो आप फोर डिजिट का एम पिन बनाए हैं उस एम पिन को यहाँ पर हम फिलअप कर देते हैं। करने के बाद उसको लॉगिन कर लेते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेसिंग लगा ले। उसके बाद इसका पूरा डैशबोर्ड यहाँ पर खुल के आ गया है और यहाँ से आप अपना काम कर सकते हैं। किसी को पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। और यहाँ पर यूपीआई का भी ऑप्शन देख पा रहे हैं और यहाँ पर पे टू कॉन्टैक्ट का भी ऑप्शन यहाँ पर देख पा रहे हैं, शो कर रहा है। और यहाँ पर देख पा रहे हैं स्कैनर से पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, मतलब आप स्कैनर द्वारा आप किसी को पेमेंट करना चाहते हैं, यहाँ पर क्लिक करके पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसी तरह आप इसमें बहुत सारा ऑप्शन का यहाँ पर लाभ ले सकते हैं। और मोबाइल बैंकिंग को registration करने में किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम आए तो कमेंट बॉक्स पर आप जरूर लिखें, उसका रिप्लाई हम देने का कोशिश जरूर करेंगे और कैसे क्या काम करना होगा उसके बाद आपको हम जरूर बताएंगे। तो वीडियो को अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।